आज बात करते हैं प्लास्टिक मल्चिंग के फाईदो के बारे में मल्चिंग से मिट्टी में नमे बरकारा रहती है प्लास्टिक मल्चिंग से किसानों का सबसे बड़ा सिर्दर यानि खरपतवार के वृद्धि को रोपता है मल्च मिट्टी को फल और पत्यों के संपर्ट में आने से रोकता है जिससे फलों की सडन और फंगस की बिमारी कम होती है पानी और हवा के द्वारा मिट्टी के कटाव को रोका जा सकता है मल्च से जमिन के अंदर कातप नियंतरित रहता है और पोधो की नए जड़ो को विक्सित करता है जिसका सीधा सबन पोधो की बढ़वार और उपद से है कीट वर रोग कम आने से कीटनाशी में लगने वाला अतिरिक्त खर्चे से मुक्ति हो जाती है पोधो की वृद्धी अच्छी होने से उतपाद और क्वालेटीफल मिलने से मार्केट में अच्छा दाम मिलता है और किसान के आवक में बढ़ोती मिलती है तो किसान भायो देर किस बात की प्लास्टिक मल्चिंग अपने खेट पे लगाए और अपने पोधो का विकास उतपाद और अपने आवक में बढ़ोती करे धन्यवाद